हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे most important unit conversation in civil engineering, जो दोस्तों एक सिविल इंजीनियर को पता होना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे लाइक ज़रूर करें, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे वन मीटर हमारे पास जो फैक्टर यूज करते हैं, वन मीटर से अगर हम फिट में कन्वर्ट करेंगे तो हम फैक्टर यूज करेंगे थ्री पॉइंट टू एट। तो दोस्तों एक बात आपने हमेशा ध्यान रखनी है, अगर आप मीटर से फिट में कन्वर्ट कर रहे हो तो आप फैक्टर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, और दोस्तों अगर आप फिट से मीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं तो आप फैक्टर से डिवाइड कर सकते हैं। इस बात को आपने हमेशा ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करेंगे जो हमारा वन स्क्वायर मीटर है दोस्तों वो कितने स्क्वायर फीट के बराबर होता है। तो सबसे पहले बात करेंगे जो हम यहाँ पे फैक्टर यूज करेंगे स्क्वायर मीटर से स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करने के लिए ten point seven six four square feet. तो दोस्तों जो हमारा वन स्क्वायर मीटर है वो है हमारे पास ten point seven six four square feet. यहाँ पर भी दोस्तों अगर हम स्क्वायर मीटर से स्क्वायर फीट में कन्वर्ट करेंगे तो आप फैक्टर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, और दोस्तों अगर आप स्क्वायर फीट से स्क्वायर मीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं आप फैक्टर से डिवाइड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास वन क्यूबिक मीटर। जो दोस्तों हमारा वन क्यूबिक मीटर है वो हमारे पास कितने क्यूबिक फीट के बराबर होता है। तो दोस्तों thirty five point three one four cubic feet के बराबर हमारा वन क्यूबिक मीटर हम यूज करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर भी हम अगर हम क्यूबिक मीटर से क्यूबिक फीट में कन्वर्ट कर रहे हैं तो आप फैक्टर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अगर आप क्यूबिक फीट से क्यूबिक मीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं तो आप फैक्टर से डिवाइड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है दोस्तों हमारा वन इंच। वन इंच हम कितने एम एम के बराबर यूज करते हैं। तो दोस्तों वन इंच में दो, जो हमारे पास एम एम यूज होते हैं twenty five point four M M हम यूज करते हैं दोस्तों वन इंच में। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास वन फीट। वन फीट हमारा कितने इंच के बराबर होता है दोस्तों। तो वन फीट में दो, दोस्तों जो हमारे पास इंच यूज होते हैं ट्वेल्व इंच हम वन फीट में यूज करते हैं। तो दोस्तों एक बात आपने हमेशा ध्यान रखनी है, कभी-कभी जो हमारा मेजरमेंट होती है दोस्तों six feet eight inch, eight feet six inch, मतलब इंचेज हमारे पास साथ में होते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप इंच से फीट में कन्वर्ट करेंगे तो आप फैक्टर से डिवाइड कर सकते हैं, इस बात को आपने हमेशा ध्यान रखना है। तो नेक्स्ट है दोस्तों हमारा वन सूत। वन सूत हम कितने एम एम के बराबर यूज करते हैं, क्योंकि दोस्तों कभी-कभी जो हमारी मेजरमेंट होती है दोस्तों हम सूत में भी यूज करते हैं। तो वन सूत होता है दोस्तों जो हमारा three point one seven five M M के बराबर हम यूज करते हैं दोस्तों जो हमारा वन सूत है। नेक्स्ट उसी तरह बात करेंगे वन इंच। वन इंच हम कितने सूत के बराबर यूज करते हैं। तो दोस्तों वन इंच में जो हमारे पास सूत यूज होते हैं, वन इंच में हम सूत यूज करेंगे एट सूत। एट सूत के बराबर दोस्तों हमारा वन इंच होता है। इस बात को भी आपने हमेशा ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास वन किलोमीटर। वन किलोमीटर हम कितने मीटर के बराबर यूज करते हैं? तो दोस्तों हमारा वन किलोमीटर में हमारे पास जो मीटर यूज होते हैं वन थाउजेंड मीटर हम वन किलोमीटर में यूज करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है वन टन। वन टन हमारे पास कितने केजी के बराबर होता है? तो दोस्तों वन टन हमारे पास जो होता है वन थाउजेंड केजी के बराबर हम यूज करते हैं। तो दोस्तों अगर आप केजी से टन में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप फैक्टर से डिवाइड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास वन इंच। वन इंच हम कितने सेंटीमीटर के बराबर यूज, यूज करते हैं? तो वन इंच में दोस्तों जो हमारे पास सेंटीमीटर यूज होते हैं two point five four centimetre हम यूज करते हैं वन इंच में। नेक्स्ट है दोस्तों वन, वन क्विंटल। वन क्विंटल कितने केजी के बराबर यूज होता है? तो वन क्विंटल में जो हम दोस्तों केजी यूज करते हैं हंड्रेड केजी हमारे पास वन क्विंटल में यूज होते हैं। और दोस्तों अगर आप केजी से क्विंटल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप फैक्टर से डिवाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा वन मीटर। वन मीटर हमारा कितने सेंटीमीटर के बराबर यूज होता है? तो वन मीटर में दोस्तों हमारे पास है वन थाउजेंड सेंटीमीटर। नेक्स्ट है दोस्तों वन मीटर कितने इंच के बराबर यूज होता है? तो वन मीटर में दोस्तों हमारे पास जो इंच यूज होते हैं thirty nine point nine seven inch हमारे पास यूज होते हैं दोस्तों वन मीटर में। नेक्स्ट है दोस्तों वन फीट। वन फीट कितने मीटर के बराबर हम यूज करते हैं? वन फीट में दोस्तों जो हमारे पास मीटर यूज होते हैं जीरो पॉइंट थर्टी मीटर। तो नेक्स्ट है दोस्तों वन फीट। वन फीट में हम कितने सेंटीमीटर यूज करते हैं? तो वन फीट हमारे पास जो दोस्तों सेंटीमीटर होता है थर्टी सेंटीमीटर के बराबर होता है। वन फीट में हमारे पास थर्टी सेंटीमीटर यूज होते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों वन फीट। वन फीट कितने एम एम के बराबर होता है दोस्तों? जो वन फीट में हमारे पास जो एम एम यूज होते हैं दोस्तों थ्री हंड्रेड एम एम यूज होते हैं। लास्ट हम बात करेंगे जो हमारा वन सेंटीमीटर है दोस्तों, वन सेंटीमीटर कितने एम एम के बराबर होता है? तो दोस्तों वन सेंटीमीटर में हमारे पास जो एम एम यूज होते हैं टेन एम एम हम यहाँ पे यूज करते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट unit conversation थी दोस्तों, जो एक सिविल इंजीनियर को पता होना चाहिए, क्योंकि कुछ ही दोस्तों जब आप साइट पे वर्क कर रहे होते हैं तो इन Unit conversation की आपको वहाँ पे बहुत ज़रूरत पड़ती है, इसलिए इसके बारे में आपको पता होना चाहिए।